हेलो एवरीबॉडी, ये वीडियो तुम लोगों के लिए एक छोटा सा नॉक नॉक है, ये समझाने के लिए कि अगर कोई स्टूडेंट है जो ऐसा सोच रहा है कि दीदी हिस्ट्री में हम लोग बस प्रीवियस ईयर कर लेते हैं, जो पिछले पाँच सालों में ऑब्जेक्टिव्स आया है, शॉर्ट क्वेश्चंस आया है और लॉन्ग क्वेश्चन आया है, वही पढ़ के जाएँगे, हो जाएगा हमारा, पास होना है कर लो भाई। लेकिन अगर सोच रहे हो कि इतना सा पढ़ के जाएँगे और फिफ्टी से ऊपर आएगा, सिक्सटी से ऊपर आएगा, हिस्ट्री में ऐसा मत करो, मत करो हिस्ट्री में ऐसा, प्लीज़, इट्स माई रिक्वेस्ट। और ये मेरा वार्निंग भी है। हिस्ट्री में जो ऑब्जेक्टिव्स आते हैं बहुत अनप्रेडिक्टेबल होते हैं, वो ऑब्जेक्टिव्स बहुत ही अजीब व गरीब ऑब्जेक्टिव्स होता है, पता नहीं कहाँ से वो ढूंढ के देते हैं, ठीक है। बहुत सारे बुक्स पढ़ोगे, बहुत सारे टेस्ट पेपर सॉल्व करोगे, फिर भी I don't want to demotivate, फिर भी ऐसे क्वेश्चंस होंगे जहाँ जो तुमने कभी फेस ना किया हो, चाहे वो एक दो क्वेश्चन ही हो, चाहे वो पाँच क्वेश्चन हो, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस होंगे ऑब्जेक्टिव्स में खास करके जो तुमने कभी देखा नहीं है। तो इसीलिए हिस्ट्री में चांस मत लो कि बस हम प्रीवियस ईयर करके जाएंगे हो जाएगा। क्वेश्चन पूछने का तरीका, क्वेश्चन बोल सकते हो, ऐसा नहीं है कि पाँच सालों में जो आया वही क्वेश्चन आएगा, कुछ घुमा के कुछ हटा के, खास करके ऑब्जेक्टिव के साथ तो बहुत खिलवाड़ होता है। तो इफ़ एनीबडी इज़ थिंकिंग कि बस हम लोग प्रीवियस ईयर कर लेंगे और फिर हमारा हिस्ट्री प्रिपरेशन हो जाएगा, कर लो, लेकिन फिर don't cry and don't come to me कि दीदी हिस्ट्री में ऐसा मार्क्स आ गया वैसा मार्क्स आ गया, क्योंकि तुमने पढ़ा नहीं। मैं बार बार बोलती हूँ कि हिस्ट्री के साथ प्लीज़ ऐसा खिलवाड़ मत करो। हिस्ट्री में ऑब्जेक्टिव्स बहुत अजीबो गरीब आते हैं and I have faced it and I know it as a teacher also and as a student also. So please don't do this. पूरा सिलेबस पढ़ो। अगर अभी भी तुम लोगों ने पढ़ना शुरू नहीं किया है तो अभी से शुरू करो भाई, किसका इंतज़ार है तुमको? तुम एक पूरा दो दिन गुजार देते हो ये सोचने में कि हम लोग पढ़ेंगे कैसे। उसको यूटिलाइज़ करो, पढ़ना शुरू करो। बुक जब तक रीड नहीं करोगे, बुक जब तक थॉरोली नहीं पढ़ोगे, तब तक अच्छा स्कोर कर पाना बहुत मुश्किल है। And you still have time, start now, don't be late, don't do any mistake now. अभी अभी शुरू करो बस।